Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc 2nd year Zoology का second semester animal distribution evolution and development biology का 2021 का Exam paper। तो आइए देखते हैं इस Exam paper में किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये B.Sc 2nd year का Exam paper जो, जो अभी जस्ट रिसेंटली हुआ था ये पेपर, और कोविड की वजह से इस Exam paper को तीन घंटे की जगह, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं टाइमिंग थ्री आवर्स, तीन घंटे का पेपर लिखा हुआ है, लेकिन ये कोविड की वजह से डेढ़ घंटे का पेपर किया गया था और स्टूडेंट्स को इसमें चॉइसेस भी मिली थी, जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आइए देखते हैं किस किस तरह के क्वेश्चन इस पेपर में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं, ये ऑलरेडी मैं कई सारे पेपर्स में दिखा चुका हूँ। This paper is divided into five section. Actually ये जो पेपर है ये ऑलरेडी प्रिंट हो चुका था, बट कोविड की वजह से बस यहाँ पर पेपर, जैसे कि आपने देखा कि तीन घंटे की जगह डेढ़ घंटे का हुआ, तो उसी हिसाब से टीचर्स ने चॉइसेस भी दी हैं। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं सेक्शन ए में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। शॉर्ट क्वेश्चन, दस शॉर्ट क्वेश्चन है, इसमें से सिर्फ पाँच शॉर्ट क्वेश्चन स्टूडेंट को अटेम्प्ट करने थे। तो दस में से स्टूडेंट पाँच शॉर्ट क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा कई सारे स्टूडेंट ने, क्योंकि सभी के सभी जो क्वेश्चन है वो सारे के सारे रिपीटेड क्वेश्चन है और इनका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट मैंने आपको बनाया था वो लगभग सभी वो क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है इवोल्यूशन क्या होता है, Oparin theory, spermatogenesis, mutation and megalecithal egg and Mesozoic era, homologous and analogous organs. तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, पेली, पेलियंटोलॉजी एंड ओजेनेसिस, लैमार्किज्म, ये सारे क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी आपको बताए थे कि आप इसको याद कर लेना, और ये सभी क्वेश्चन यहाँ पर Exam paper में आए हैं। तो यदि ये क्वेश्चन अगर इसमें से पाँच नहीं दस के दस भी अगर करने होते तो डेफिनेटली स्टूडेंट कर जाते, क्योंकि सभी के सभी क्वेश्चन रिपीटेड हैं। अब देखिए section B, section C, section D, section E, ये जो चार सेक्शन होते हैं, जनरली ऐसा होता है कि इसमें से एक एक क्वेश्चन हमें अटेम्प्ट करना होता है। एक सेक्शन में दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट फिलहाल इस बार कोविड की वजह से इन चारों सेक्शन में आठ क्वेश्चन में से हमें एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, हमें दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है, यानी कोविड की वजह से सिर्फ दो क्वेश्चन हमें यहाँ पर अटेम्प्ट करना पड़ा। तो आइए देखते हैं किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए question number two section B में पूछा गया है व्हाट इज फॉसिल, फॉसिल क्या है, and give an essay of fossilization. तो ये भी क्वेश्चन इजी था। दूसरा क्वेश्चन है give the geological periods of Mesozoic era. तो जितने भी स्टूडेंट ने मीसोजोइक एरा को याद किया होगा ये क्वेश्चन भी अटेम्प्ट किया होगा। क्वेश्चन नंबर सेक्शन सी में पूछा गया है question number four, question number four में पूछा गया है explain embryological and physiological evidence of organic evolution. उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव में describe the abiogenesis biogenesis theory origin of life. तो ओरिजिन ऑफ लाइफ से तो हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको तो स्टूडेंट अच्छी तरह से लिख कर आए होंगे। सेक्शन डी में क्वेश्चन पूछा गया what is Darwinism, also differentiate Darwinism with neo Darwinism, यानी कि हमें बताना है डार्विनिज्म और नियो डार्विनिज्म में क्या डिफरेंस है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन में पूछा गया है give the types of eggs example.
तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, give the types of eggs with example. ये सब मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका था, मैं आपको बता चुका था कि ये क्वेश्चन भी आ सकता है। डिफाइन द oogenesis, spermatogenesis और ऊजेनेसिस, इन दोनों में से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है, तो इस बार ऊजेनेसिस आया है सेक्शन ई में। क्वेश्चन नंबर एट है define oogenesis, give the process of oogenesis in detail. Question number nine में पूछा गया है describe the extra embryonic membrane और इन हेन, यानी कि मुर्गी और बर्ड्स के अंदर आपको बताना है एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन के बारे में। तो डेफिनेटली क्वेश्चन नंबर एट ज़्यादातर स्टूडेंट ने अटेम्प्ट ज़रूर किया होगा। तो ये था दोस्तों 2021 का एग्ज़ाम पेपर, जो कि पेपर तो पहले से प्रिंट हो चुका था, बट यहाँ पर सिर्फ चॉइसेस दी गई हैं अकॉर्डिंग टू कोविड नाइन्टीन की वजह से जो एग्ज़ाम पेपर है उसको थोड़ा अलग तरीके से, क्योंकि कम कम टाइम में हमें ये पेपर कंडक्ट कराना था, तो उसी के बेस पर ये पेपर कंडक्ट कराया गया और हमें चॉइसेस दी गई। तो उम्मीद है आपको इस पेपर से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you so much watching this video.